नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मेरे YouTube channel study with PankajNadiya में आप सबका स्वागत है। विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा छः द्वितीय सत्र हिंदी विषय में प्रथम इकाई इतनी शक्ति हमें देना दाता की चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारी जो पहली इकाई है वह एक प्रार्थना काव्य है जिसका शीर्षक है इतनी शक्ति हमें देना दाता और जिसके कवि है अभिलाष। विद्यार्थी मित्रों, इस कविता का राग वगैरह सुनना चाहते हो तो आप YouTube पर सर्च करके सुन सकते हो। इसके अलावा यहाँ क्यूआर कोड दिया हुआ है, इसे स्कैन करके भी आप इस कविता से, इस इकाई से संबंधित माहिती वगैरह प्राप्त कर सकते हो। सबसे पहले हम यहाँ पर जो एक इंफॉर्मेशन माहिती दी हुई है इसे पढ़ेंगे, जो कि कविता के बारे में है। यह एक प्रार्थना काव्य है और इसके कवि जो है वह है अभिलाष। काव्य में ईश्वर से प्रार्थना की गई है कि किसी भी परिस्थिति में किसी से कोई भूल न हो, हम सबका जीवन उदात्त बने, ऐसी मंगल कामना की गई है। किसी के प्रति बैर भावना या बदला की भावना मन में न रखकर सभी का जीवन मधुबन बने, ऐसी भावना इस कविता में व्यक्त की गई है। अर्थात यह एक प्रार्थना काव्य है और प्रार्थना काव्य में कवि ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि कभी भी हमें किसी भी परिस्थिति में चाहे कुछ भी हो जाए, हमसे कोई भूल ना हो जाए, इसलिए तू हमें मदद करना, हमारे पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना और सबका जीवन उत्तम बने, उदात्त बने, ऐसी मंगल कामना भी इस कविता में की गई है। साथ ही साथ किसी के प्रति बैर भावना या बदला लेने की भावना मन में न रखकर सभी का जीवन अच्छा बनाने की, मधुवन जैसा बनाने की भावना भी व्यक्त की गई है। तो सबसे पहले हम कविता का गान करने का प्रयत्न करेंगे और उसके बाद इसका सारांश समझेंगे। आप अच्छे से यदि इसका राग संगीत के साथ सुनना चाहते हैं तो YouTube पर इस प्रार्थना काव्य की बहुत सारे वीडियो आपको मिल सकती है, जिसे आप सर्च करके सुन सकते हो। तो शुरू करते हैं हम इसका गान। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, हम चले नेक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना।
दूर अज्ञान के हो अंधेरे, तू हमें ज्ञान की रोशनी दे। हर बुराई से बचते रहे हम, जितनी भी दे भली जिंदगी दे। बैर होना किसी का किसी से, भावना मन में बदले की होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम न सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे किया क्या है अर्पण। फूल खुशियों के बांटे सभी को, सबका जीवन भी बन जाए मधुबन। अपनी करुणा का जल तू बहा के, कर दे पावन हर एक मन का कोना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम अंधेरे में हैं रोशनी दे, खो न दे खुद को ही दुश्मनी से। हम सजा पाए अपने किए की, मौत भी हो तो सहले खुशी से। कल जो गुजरा है फिर से न गुजरे, आने वाला वो कल ऐसा होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हर तरफ जुल्म है बेबसी है, सहमा सहमा सा हर आदमी है। पाप का बोझ बढ़ता ही जाए, जाने कैसे ये धरती थमी है, बोझ ममता से तू ये उठा ले, तेरी रचना का ही अंत होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। Itani Shakti Hame Dena Data, मन का विश्वास कमजोर होना, मन का विश्वास कमजोर होना, मन का विश्वास कमजोर होना। तो विद्यार्थी मित्रों, हमने इस कविता का गान करने का प्रयत्न किया है। तो अब इसके शब्दार्थ देख लेते हैं और उसके पश्चात हम इसका सारांश समझेंगे। विश्वास यानी कि भरोसा, नेक यानी ईमानदार, रोशनी यानी प्रकाश, बेबसी यानी लाचारी, जुल्म अर्थात अत्याचार, भली यानी अच्छी, अर्पण यानी कि समर्पित, मधुबन यानी उपवन बगीचा, पावन अर्थात पवित्र और सहमासा यानी डरा हुआ, घबराया हुआ। तो एक सुंदर कविता है और इसका राग भी बड़ा ही सुंदर है, प्रार्थना काव्य है, आप इसे प्रार्थना में भी गा सकते हो। अब हम इसका सारांश समझेंगे। Itani Shakti Hame Dena Data, मन का विश्वास कमजोर होना, हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना। तो इन पंक्तियों में कवि अभिलाष कहते हैं कि इस कविता के जरिए कि हे ईश्वर, हे दाता, हे दाता का मतलब यहाँ पर ईश्वर, सर्वशक्तिमान, हमें इतनी शक्ति देना कि हमारे मन का विश्वास कभी भी कमजोर ना हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कैसी भी परेशानियां, समस्याएं, मुसीबतें आए, लेकिन हमारे मन का विश्वास कभी भी कमजोर ना हो, इतनी शक्ति हमें देना। हम चले नेक रास्ते पे, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना, और हम नेक के यानी नेकी के रास्ते पे, भलाई के रास्ते पे चले और हमसे भूल से भी कोई भूल ना होना, यानी गलती से भी हमारे से, हमसे कोई भी गलती ना हो जाए, कोई भूल ना हो जाए, हमें इस प्रकार की शक्ति देना। आगे कवि कहते हैं कि दूर अज्ञान के हो अंधेरे, तू हमें ज्ञान की रोशनी दे। यानी अज्ञानता के जो अंधेरा हमारे जीवन में है वो दूर हो जाए और इसीलिए तू हमें ज्ञान की रोशनी दे, तो हमें ज्ञान प्रदान कर, ताकि हमारे अंदर जो अज्ञानताएं भरी हुई है, अज्ञानता के रूपी अंधकार भरा हुआ है, वो दूर होकर ज्ञान की रोशनी फैले, प्रसरे। हर बुराई से बचते रहे हम, जितनी भी दे भली जिंदगी दे। और आगे कवि कहते हैं कि हर बुराई से, हर बुरी चीज से, हर बुरी आदत से हम बचते रहे और हमें जितनी भी दे, चाहे जिंदगी छोटी ही दे, लेकिन भली जिंदगी दे।
और इसीलिए कवि ने कहा है कि अज्ञानता के अंधकार को दूर कर हमारे जीवन में ज्ञान की रोशनी भर दो और हमारे अंदर कोई भी प्रकार की, किसी भी प्रकार की बुराई ना आए, हम हर बुराई से बचते रहे और हमारी ज़िंदगी चाहे बड़ी हो चाहे छोटी हो, लेकिन जितनी भी ज़िंदगी हो वो भली ज़िंदगी हो, ऐसा तो हमें वरदान दे। बैर होना किसी का किसी से, भावना मन में बदले की होना। यहाँ पर कवि बहुत बड़ी बात करते हैं कि इस संसार के अंदर तू कुछ ऐसा कर हे ईश्वर कि किसी के साथ किसी का किसी भी प्रकार का बैर ना हो, किसी के मन के अंदर, किसी के दिल में किसी के प्रति बदला लेने की भावना ना हो, किसी के प्रति ईर्ष्या वृत्ति ना हो, ऐसा वरदान दे, ऐसी हमें शक्ति दे। हे ईश्वर, तू हमें इतनी शक्ति दे कि हमारे अंदर से अज्ञानता का अंधकार दूर हो जाए और ज्ञान की रोशनी फैले, हर बुराई से हम बचते रहे और हमारी ज़िंदगी चाहे छोटी हो चाहे लंबी हो, लेकिन जितनी भी ज़िंदगी हो भली ज़िंदगी दे और किसी भी व्यक्ति का किसी भी व्यक्ति के साथ किसी भी प्रकार का कोई बैर ना हो, कोई बदला लेने की भावना ना हो, कोई किसी का शत्रु ना हो, कोई किसी का दुश्मन ना हो और हर किसी के मन के अंदर स्वच्छ भावनाएं हो, प्यार हो, भाईचारा हो, किसी के भी मन में बदला लेने की भावना न हो, इतनी शक्ति हमें दे। आगे कवि कहते हैं कि हम न सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे क्या क्या है अर्पण। ज़्यादातर हम सोचते हैं कि भाई हमें तो कुछ नहीं मिला, सरकार हमें कुछ नहीं देती है, उसने हमें कुछ नहीं दिया। लेकिन कवि यहाँ कहते हैं कि हम ये कभी ना सोचे, तो हमें इतनी शक्ति दे कि हम कभी भी ऐसा ना सोचे कि हमें क्या मिला है, लेकिन हम ये सोचे कि हमने क्या दिया है, हमने दूसरों को क्या अर्पण किया है। कई बार हम अपने दुखों को रोते रहते हैं, हमारी कोई मदद नहीं करता, लेकिन कवि यहाँ पर कहते हैं कि हम ये कभी ना सोचे कि हम हमें किसी ने कुछ दिया है या नहीं दिया, हमें कुछ मिला है या नहीं, नहीं मिला है, लेकिन हम उसके बजाय यह सोचे कि हमने दूसरों को क्या दिया है, हम दूसरों के लिए क्या कर रहे हैं, हमने देश के लिए, समाज के लिए क्या किया है। फूल खुशियों के बांटे सभी को, सबका जीवन भी बन जाए मधुवन। तो कवि कहते हैं कि हमें हे ईश्वर, हे दाता, तो हमें इतनी शक्ति दे कि हम सबके लिए खुशियों के फूल बांटे, यानी कि खुशियाँ बांटे, सबको खुशियाँ दे, सबके जीवन में काम आए, दूसरों की मदद करे और सबका जीवन मानो कि एक मधुवन हो, एक बगीचा हो, एक उपवन हो, ऐसा सुखमय बन जाए। अपनी करुणा का जल तू बहा के कर दे पावन हर एक मन का कोना। और कवि कहते कि हे ईश्वर, हे शक्तिशाली दाता, तो अपनी करुणा का, अपनी दया का जल बहाकर, यानी कि हम सब पर अपनी कृपा दृष्टि रख कर, अपनी कृपा दृष्टि से तो हर एक इंसान के मन का, हर एक इंसान के मस्तिष्क का, हृदय का कोना पवित्र कर दे, पावन कर दे, ताकि किसी के अंदर किसी भी प्रकार के बदले की भावना ना हो, बैर भावना ना हो और हर कोई एक दूसरे के लिए काम करे, एक दूसरे की खुशियों में सहभागी बने, एक दूसरे के दुख में सहभागी बने।
आगे कवि कहते हैं कि हम अंधेरे में हैं, रोशनी दे। हे ईश्वर, हम अज्ञानता के अंधकार में हैं, इसलिए तू हमें ज्ञान की रोशनी दे, तो हम पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रख। हम अंधेरे में हैं, रोशनी दे, वरना कहीं ऐसा ना हो जाए कि खो न दे खुद को ही दुश्मनी से, वरना तू हमें ज्ञान दे, हमें सही बात सिखा, सही राह दिखा, वरना कहीं ऐसा ना हो कि हम इस दुश्मनी की वजह से खुद को ही ना खो दे, एक दूसरे के दुश्मन बनकर हम अपने आप को ना खो दे। हम सजा पाए अपने किए की, मौत भी हो तो सहले खुशी दे। और इतनी ताकत दे हमें, इतनी शक्ति दे, इतनी सहन शक्ति दे कि हम हमने जो गलत किया है उसकी सज़ा प्राप्त करने के लिए, सज़ा भुगतने के लिए तैयार हो जाए। हम सज़ा पाए अपने किए कि हमने जो किया है, हमने जो बुरा किया है, जो गलतियाँ की है, उसकी हमें सज़ा मिले, और यदि सज़ा में हमें मौत भी मिले तो हम सह ले खुशी से। इतनी हमें ताकत दे कि हमने हमारी गलतियों की, की सज़ा मांग ली है, और यदि सज़ा में हमें मौत भी मिलती है तो हम सज़ा मंजूर कर ले, हम सज़ा कबूल करें, हम मौत को भी खुशी से प्राप्त करने के लिए तैयार हो जाए, मौत की सज़ा सहने के लिए भी खुशी से तैयार हो जाए। इतनी हमें ताकत दे, इतनी हमें शक्ति दे। आगे कवि कहते हैं कि कल जो गुजरा है फिर से न गुजरे, आने वाला वो कल ऐसा होना। और कवि कहते हैं कि हे ईश्वर, तू कुछ ऐसा कर, इतनी शक्ति दे कि हम सब अपने गलतियों की सज़ा प्राप्त करने के लिए तैयार हो जाए, और हम अंधकार में हैं और तू कुछ कृपा दृष्टि बना, हम हमारे जीवन में रोशनी ला, ताकि हम खुद को ही दुश्मनी से, एक दूसरे की दुश्मनावट में खो न दे। हमने जो गलतियां की है उसकी सज़ा हमें मिले, और उस सज़ा में यदि मौत भी मिलती है तो हम सहन कर ले, और इस तरह से हम अपनी गलतियों को दोबारा न दोहराए। इसलिए कल जो गुजरा है फिर से न गुजरे। तो हमें शक्ति दे कि कल तक जो हमने गलतियां की है, जो कल तक हम हमने एक दूसरे के साथ व्यवहार किया है, वो फिर से न गुजरे, यानी कि वो फिर से हम न करें। कल तक जो हुआ है वो फिर से न हो, और आने वाला वो कल ऐसा ना हो। और जो आने वाला कल है वो जो गुजरा कल है, यानी कि कल तक हमने गलतियां की है, एक दूसरे के साथ दुश्मनी की है, ऐसा कुछ आने वाले कल में ना हो, इसलिए हम सुधर जाए, इतनी शक्ति दे, इतनी सहन शक्ति दे, और हम अपनी गलतियों को स्वीकार कर उसकी सज़ा प्राप्त करने के लिए भी तैयार रहे, ताकि यहाँ से अब तक जो हुआ है वो कल तक जो हुआ है वो गुजर चुका है, अब नया जो आने वाला है उसमें आने वाले कल में ऐसा ना हो, इसलिए तू हमें ताकत दे, शक्ति दे। आगे कवि कहते हैं कि दुनिया में क्या है, हर तरफ जुल्म है, जुल्म यानी अत्याचार, और बेबसी है यानी कि लाचारी है। हम देख रहे हैं आजकल कहीं ना कहीं बम फटता है, कहीं आग जनी होती है और कुछ ना कुछ होता रहता है। तो इसलिए कवि कहते हैं कि हर तरफ जुल्म है, बेबसी है, हर तरफ अत्याचार हो रहा है, लाचार है इंसान, सहमा सहमा सा हर आदमी है, और हर एक इंसान डरा हुआ है, सहम गया है, घबरा गया है, क्योंकि चारों ओर अत्याचार ही अत्याचार है, चारों ओर इंसान अत्याचार की वजह से लाचार हो चुका है, बेबस हो चुका है।
चारों ओर दुनिया में, इस संसार में पाप का बोझ बढ़ता जा रहा है, पाप बढ़ रहा है, हर कोई पाप कर रहा है, असामाजिक कृत्य हो रहे हैं, एक दूसरे के जान की, एक दूसरे के खून के प्यासे लोग हो गए हैं, चोरी, डकैती, बलात्कार और न जाने क्या क्या हो रहा है। और इस संसार में बहुत सारी ऐसी अत्याचार की घटनाएं हो रही है जिसे सुनकर हर एक इंसान डरा हुआ है, सहमा हुआ है और पाप का बोझ इतना ज़्यादा बढ़ रहा है। तो कवि कहते हैं कि पता नहीं इतना बोझ बढ़ने के बावजूद भी ये धरती कैसे थमी है। ये तुम्हारी वजह से, तुम्हारी कृपा की वजह से ये धरती थमी हुई है। हे ईश्वर, अब तुम ऐसा करो कि बोझ ममता से तू ये उठा ले, इस पाप के बोझ को हटा ले यहाँ से, वरना कहीं ऐसा ना हो जाए कि पाप के बोझ बढ़ने की वजह से तेरी यह रचना, तेरा यह रचना यानी कि यह संसार, यह दुनिया, पृथ्वी कहीं नष्ट ना हो जाए, इस दुनिया का कहीं अंत ना हो जाए, क्योंकि चारों ओर इतना पाप, इतना अत्याचार बढ़ रहा है, इंसान डरा हुआ है, सहमा हुआ सा है। और यदि तुमने अपनी कृपा दृष्टि से इस पाप के बोझ को, इस अत्याचार को नहीं हटाया तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि तुम्हारी रची हुई यह दुनिया, तुम्हारी यह रचना, इसका कहीं अंत ना हो जाए। इसलिए हे ईश्वर, तो अपनी कृपा दृष्टि बना और हमें शक्ति दे कि हम इन सब से लड़ सके और अच्छे इंसान बन सके। तो बहुत ही अच्छी प्रार्थना काव्य है जो हमें बहुत कुछ सिखाती है। हर परिस्थिति में किसी भी तरह की भूल हमसे ना हो, गलती ना हो, ऐसी बात सिखाती है और हर एक की, हर एक के जीवन को उत्तम बनाने की मंगल कामना बताती है और किसी के साथ किसी भी प्रकार का बैर बदला लेने की भावना मन में न रखकर सबका जीवन मधुवन जैसा सुंदर बनाने की बात इस कविता में कही गई है। तो विद्यार्थी मित्रों, कविता का गान किया और साथ ही इसका सारांश भी समझा। आशा है आपको इसका सारांश समझ में आ गया होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि आपके मन में कोई प्रश्न है वीडियो से संबंधित, इस कविता से संबंधित, तो कमेंट में ज़रूर से बताइए। और यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आपको मिलते रहे। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए और फिर से एक बार यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले हर नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।